आप में ऐसी कौन सी बाते होने चाहिए जिससे आपको लोग strong personality कह सकें करेंगे इसी बारे में बात प्रीजी एक सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करना फ्री है जो भी परशानी आई है आती है जिन्दगी में सुब दुख तो चलता रहता है तो आपको परशानी क्यों आई है यह तो सोचना ही है पर आपका मकसद परशानी का हल निकालना भी होना चाहिए ना कि परशानी आने पर अपने आपको कमने बंद कर लो इसे बोलना बंद कर दो इसे तो कायरता कहते हैं जब आप हल निकालोगे और उस मुश्किल से निकल पाओगे तभी तो आप स्टॉंग के लाओगे दूसरा जिन बातों से आप सहमत नहीं होते हैं तो वाकिए आप उस चीज के लिए ना कहते हैं और कभी कभी आप ना इसलिए नहीं कह पाते दूसरे को कि कई बार उसका रिष्टा आपसे इतना नाजुक होता है आपको लगता है रिष्टा खराब नहीं हो जाए तोटना जाए क्योंकि आपको लगता है उसने बड़ी उमीन से काम बोला है तो यह भी गलत है यह आप गलत हैं मतलब कि जिस काम को आप कर नहीं सकते या आपका मन नहीं मान रहा, तो आपको उसके लिए ना कर देना चाहिए. अब कैसे ना करें? आप वराम से दूसरे को समझा कर ना कर सकते हैं. मैं यह नहीं कर पाँगा क्योंकि मुझे इसके नौलीज नहीं है. या सॉरी मैं नहीं कर पाऊंगा सॉरी का वराम से उस चीज़ से अलग हो सकते हैं तीसरा जब आप जानते हैं कि समय बदल जाता है मौसम बदल जाता है इनसान बदल जाता है आप सेंड डाउंज आते हैं तो आपको यह समझ आगी होगी कि बदलना नौर्मल है जब आज हालात आपके हिसाब से नहीं है आज आपके बहुत बुरे हाल है तो जो आपको चाहिए वैसे हालात नहीं है तो जब आपको यह बात अच्छे से पता होगी कि कभी भी हालात इनसान के एक जैसे नहीं रहते हालात समय के साथ बदलते हैं तो आपके जैसे भी हालात हूँ आप उसका अराम से सामना कर पाऊगे और आप सबी से गलतियां होती हैं इंसान हैं कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन जब आप उन गलतियों से कुछ सीखते हैं और उनको दुबारा नहीं दौराते हैं तो आप स्ट्रांग बनते जाते हैं और जो भी परानी बाते हैं उसे भूल जाओ पास्ट क्यों याद रखना है पास्ट भूल जाने में आपका इफादा है आप अपने आपको खुदी टैंशन देते हो जो बीट गया वो वापस नहीं आने वाला क्यों फिर अपने आपको टैंशन देते हो जब आपकी परानी बातों को भूल जाओगे तो आप बहतर चीजों पर काम कर सकते हो एक कहावत आपने सुनी होगी भूल जाओ उसे जिसे आप माफ नहीं कर सकते माफ कर दो उसे जिसे आप भूल नहीं सकते कोई भी बात आपको परशान कर रही है तो उस इंसान को ही भूल जाओ या आपके लिए कोई रिष्टा बहुत माइने रखता है तो उस इंसान को माफ कर दो तभी आपको शान्ती मिलेगी बातों को दिल से लगाओगे तो किसी का कुछ नहीं जाएगा आप बिमार रहने लग जाओगे और कभी किसी और को दूसरे के हिसाब से जज्ज मत करो वो कर रहे बुरा है तो आप भी मत को आप भी मत समले को बुरा ही है किसी और की बातों मताओ आप में भी दिमाग है इस बात पर गौर करो कि बताने वाला कौन है बताने वाला ही गलत इंसान है जो खुद ही गलत इंसान है उसको दूसरे भी गलत ही नज़र आएंगे तो जिसके बारे में बात कर रहा था आप उसके साथ टाइम बिताओ और आप पता चलता है आपको कि उसका वगर आपके साथ कैसा है क्योंकि किसी को भी जज़ करने से पहले आपको दोनों साइड़ों की बाते पता होनी चाहिए किसी की भाषा, किसी की अनुभव, किसी को अधार बनाकर आप जज मत करो ठीके आप जैसे हो, वैसे रहो, आप अपनी तमीज में रहो अगर आपको पता चल जाता है कि सच्छे में वो गलत है इंसान, माल लो जब आपने उसके वैवार किया, तो आप तमीज, तब भी आतमीज से बोलो उससे कम बोलो, सोच समझ कर बोलो, सबसे बराबर, उसको बराबर ट्रेट करो आप सच बोलना पसंद करते हैं और आपकी दोस्ती भी ऐसे लोगों के साथ होती है जो सच बोलते हैं, और सच सुनना पसंद करते हैं, तो क्या बात है तो यह काफी अच्छा लगता है, आपकी बहुत अच्छे दोस्त हैं, देखने वालों को भी अच्छा लगता है अगर आपको विश्वास है कि मैं कर लूँगा और आप इसके लिए मेहनत करते हैं तो वो आप जरूर गोल को पा लेते हैं और घर वाले भी देखते रह जाते हैं और स्टॉंग परस्टनालिटी अगर मैं अपनी जिन्दगी के अनुभव से कहूँ तो उन दो लोगों को कहना चाहूंगी कि वो दो लोग जिसे जीवन साती हैं जैसे कोई जीवन साती जिसे के चले जाते हैं या कोई हम अपना करीबी जिश्टार खो देते हैं और इस को जुस्तता तलाग देना पड़ा और वो इस चीज से उबर जाते हैं तो इन दोनों को भी मैं बहुत स्ट्रॉंग कहूंगी अब मैं वीडियो एंड करते हूं तो इसे एक सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करना फ्री है थैंक्स वर वॉचिंग